हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में इनशॉट एप्लीकेशन से अगर आप कोई वीडियो यहाँ पे अपने फ़ोन में सेव करना चाहते हैं तो आपके फ़ोन में सेव नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाती है। कभी-कभी जो सेव होते होते जो है बंद हो जाता है। ओके, मतलब कि एडिट होते रहता है और ऑटोमेटिकली कट जाता है। तो इन सभी प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे यहाँ पे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो गाइस यहाँ पे आप लोगों को इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में जो इनशॉट का एप्लीकेशन है आप लोग यहाँ पे उसको जो है अपडेट कर लीजिए। तो आप लोग यहाँ पे प्ले स्टोर में जाके अपडेट करिए और उसके बाद दोस्तों अब मैं आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ कि किस तरीके से आपको जो है वीडियो को एडिट करना है। तो आप लोग यहाँ पे सबसे पहले इनशॉट ऐप को ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपको वीडियो पे क्लिक करना है, प्लस वाला आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको वीडियो वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे इस तरीके से दिखाई देगा। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी वीडियो को आपको एडिट करना है उसको आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो है नीचे की ओर जो है राइट का आइकॉन आएगा, राइट वाला आइकॉन पे क्लिक करिए। उसके बाद आपका जो वीडियो है वो इस तरीके से यहाँ पे आ जाता है। तो आप लोग जो भी कस्टमाइज़ करना चाहते हैं वो आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर की ओर सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेव वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे ना, तो उसके बाद यहाँ पे ये आपको पूछेगा कि आप यहाँ पे कौन से कैटेगरी में सेव करना चाहते हैं। आप उसका रेसोल्यूशन वगैरह भी आप चेक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको यहाँ पे ये सब चीज़ें जो है सेटिंग नहीं करनी है, बस आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हो सकता है कि आपको यहाँ पे कुछ ऐड देखने को मिले, तो आपको जो है इसको जो है स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद आपका जो वीडियो है वो यहाँ पे एडिट होने लगेगा। और यहाँ पे दोस्तों ये जो वीडियो है अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट ऑन रहता है तो जल्दी एडिट हो जाती है, और अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट बंद रहता है ना तो थोड़ा टाइमिंग लगता है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में आ, किसी भी वीडियो को जो है यहाँ पे सेव कर पाएंगे।